हेलो फ्रेंड्स, जय हिंद। बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Saxena CP classes में। दोस्तों, ये जो आज का जो आपका Paper हुआ है कंप्यूटर का deled 3rd semester का, उसकी एनालिसिस लेकर के मैं आया हूं। तो दोस्तों, आप लोगों जितना मार्क्स पाए होंगे अपने जरूर कमेंट बॉक्स में करिएगा, और जितनी भी आपके जितने भी Paper हुए हैं सभी की एनालिसिस मैंने अपने चैनल पे दे रखी है। यदि आपने नहीं देखा है तो उसको वहां से देख लीजिए, आप लोगों को मिल जाएगा। अब देखिए, सबसे पहला क्या है मेरे दोस्तों, डेटाबेस के तत्व हैं। पहला जो आपका क्वेश्चन है, डेटाबेस के तत्व हैं, फील्ड, रिकॉर्ड, फाइल, ये सभी। तो दोस्तों ये सभी डेटाबेस के अंतर्गत ही आते हैं। तो क्या हो जाएगा, उपर्युक्त सभी, ऑप्शन नंबर आपके फोर पे चला जाएगा। अगला जो क्वेश्चन क्या है देखिए कि इनमें से किसका उपयोग डाटा भंडारण के लिए नहीं होता है। तो मेरे तो पेन ड्राइव में भी डाटा होता है, हार्ड डिस्क में भी होती है, मेमोरी कार्ड में भी। आप डाटा को स्टोर किस में करते हैं? पेन ड्राइव भी होता है, उसमें भी आप पिक्चर वगैरह सब कुछ डाटा को रखते ही हैं। तो इसमें जो है आपका लाइट पेन जो है, कौन सा है आपका, जो लाइट पेन जो है दोस्तों, इस इसमें डाटा भंडारण के लिए इसका इस्तेमाल नहीं होता है मेरे दोस्तों। ठीक है, ऑप्शन नंबर थर्ड पे चला जाएगा। अगला जो क्वेश्चन आपका देखिए कि प्राचार्य के लिए संप्रेषण उपकरण उपयोगी है किसमें, देखिए प्राचार्य के लिए तो टेलीफोन, परिवीक्षक उपकरण, स्पीकर, फैक्स सेवाएं। तो दोस्तों प्राचार्य के लिए तो तीनों हो जाएगा, तो उपर्युक्त सभी आपका हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है देखिए कि स्लाइड तैयार करने के लिए इनमें से किस सॉफ्टवेयर का प्रयोग किया जाता है। तो दोस्तों स्लाइड तैयार करेंगे MS Word, MS Excel, MS Excel, MS PowerPoint. तो दोस्तों स्लाइड को तैयार करने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है, एमएस पावर पॉइंट का इस्तेमाल किया जाता है। किसका, एमएस पावर पॉइंट का किया जाता है। अगला जो है आपका देखिए कि इंटरनेट के जन्मदाता के रूप में जाना जाता है, Bill Clinton, Bill Gates, Leonard Kleinrock, इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों ध्यान रखिएगा कि इनमें से कोई नहीं पे आपका ऑप्शन चला जाएगा। किस पे चला जाएगा, इनमें से कोई नहीं, क्योंकि जो आपका इंटरनेट के जन्मदाता विंटन सर्व रॉबर्ट को माना जाता है। ठीक है, विंटन सर्व को माना जाता है। तो यहाँ लियोनार्ड क्लोनरॉक है, तो आपका ऑप्शन नंबर दोस्तों डी पे चला जाएगा। ठीक है, अगला जो क्वेश्चन है अति लघुत्तरीय प्रश्न है कि भारतवर्ष में सर्वप्रथम रेडियो स्टेशन का उद्घाटन कब हुआ था। तो दोस्तों सर्वप्रथम जो है आपका उद्घाटन वैसे हुआ तो आपका 1920 में था, ठीक है, लेकिन 1923 कब मेरे दोस्तों, 1923 में पहला जो मुंबई के रेडियो क्लब से इसका प्रसारण किया गया था। कहां से, सॉरी 1923 में मुंबई के रेडियो क्लब से, ठीक है, और 1927 में मुंबई और कोलकाता से प्रसारित किया गया था। बात समझ में आई कि मेरे दोस्तों? तो भारत का सर्वप्रथम रेडियो स्टेशन कब उद्घाटन किया गया था, तो आप अति लघुत्तरी में लिख सकते हैं कि सर्वप्रथम इसका उद्घाटन 1923 में मुंबई के रेडियो क्लब से किया गया था, लेकिन 1927 में मुंबई और कोलकाता दोनों से प्रसारित किया गया था दोस्तों। तो ये आपको समझ में आ गया होगा।
चलिए अगले क्वेश्चन की हम लोग बात करते हैं। अगला क्वेश्चन से देखिए कि स्लाइडें कितने प्रकार की होती हैं। तो स्लाइड जो होती है आपकी दोस्तों चार प्रकार की होती है। कितने प्रकार की होती है आपका? चार प्रकार की होती है। पहला जो होता है आपका देखिए टेक्स्ट लेआउट होता है। क्या होता है? टेक्स्ट लेआउट होता है। दूसरा आपका कंटेंट लेआउट होता है। तीसरा टेक्स्ट और कंटेंट दोनों मिला करके टेक्स्ट प्लस कंटेंट दोनों लेआउट होता है। और चौथा अन्य लेआउट होता है, ठीक है। तो ये आपका चार प्रकार का होता है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं आपका देखिए क्लाइंट से क्या आशय है। कह रहा है आपका देखिए क्लाइंट से क्या आशय है। तो दोस्तों क्लाइंट क्या होता है दोस्तों, क्लाइंट जो होता है आपका किसी कंप्यूटर या किसी कंप्यूटर प्रोग्राम को कहते हैं। क्या दोस्तों, ये जो क्लाइंट जो होता है किसी कंप्यूटर या कंप्यूटर के क्या होते हैं प्रोग्राम को ही क्लाइंट आपको कहते हैं। किसको कहते हैं क्लाइंट? किसी कंप्यूटर या किसी कंप्यूटर प्रोग्राम को कहते हैं। जैसे आपका देखिए ये भी होता है, देखिए फैट क्लाइंट, थिन क्लाइंट और हाइब्रिड क्लाइंट, ये आपका क्लाइंट होते हैं, ठीक है। अगला जो आपका है दोस्तों नौवां जो क्वेश्चन है देखिए कह रहा है देखिए कि वेब ब्राउजर से आप क्या समझते हैं। तो दोस्तों वेब ब्राउजर का मतलब क्या होता है कि वेब ब्राउजर का मतलब आप ऐसे कह सकते हैं कि आ, इंटरनेट पर दोस्तों कोई भी सामग्री को हमारा देखने में क्या होता है, वेब ब्राउजर की ही सहायता से दोस्तों हम लोग इंटरनेट पे कोई भी जानकारी होती है उसको देखने में हमारा हेल्प करता है। तो हम लोग लिख सकते हैं कि वेब ब्राउजर एक ऐसा सॉफ्टवेयर है, कि अब लिखेंगे कि वेब ब्राउजर एक ऐसा सॉफ्टवेयर है जो इंटरनेट पर उपलब्ध सामग्री को देखने में क्या करता है, मदद करता है। भाई इंटरनेट पर जितनी भी सामग्री है, कोई भी सामग्री को देखने में हम क्या करता है, वेब ब्राउजर की ही सहायता से हम लोग क्या करते हैं, सामग्री को देखते हैं। तो समझ में आ गया दोस्तों क्या है आपका देखिए कि वेब ब्राउजर से आप क्या समझते हैं, तो आप लिख देंगे कि वेब ब्राउजर एक ऐसा सॉफ्टवेयर है जो इंटरनेट पर उपलब्ध सामग्री को देखने में क्या करता है, मदद करता है। ये हो जाएगा। अगला है दोस्तों कि स्मार्ट क्लास का क्या महत्व है। तो देखिए दोस्तों स्मार्ट क्लास को तो आप अपने से भी लिख सकते हैं कि स्मार्ट क्लास में क्या होता है, चीज़ों को हम जो आप देख रहे हैं ये देखिए आपका स्मार्ट ही क्लास में चीज़ों को एडिशनल जो जानकारी दी जाती है वो आपका स्मार्ट क्लास में हो जाता है कि स्मार्ट क्लास में चीज़ों को विजुअलाइज भी करके दिखाया जाता है। स्मार्ट क्लास में मतलब जैसे किसी चीज़ को समझाने के साथ साथ उसको मतलब कि बोल सकते हैं चित्र के माध्यम से दिखाना और वो स्मार्ट क्लास हो जाएगा। अब दोस्तों जैसे सर्च इंजन क्या है दोस्तों, तो दोस्तों सर्च इंजन क्या है देखिए, सर्च इंजन जैसे कि आपका देखिए गूगल हो गया, याहू हो गया, बिंग हो गया, और ये यही सब क्या है आपका सर्च इंजन है। तो दोस्तों इनकी सहायता से, गूगल की सहायता से, बिंग की सहायता से, याहू के सहायता से, इसकी सहायता से मतलब कि जितनी भी सूचनाएं आपकी भंडारित हैं उस भंडारित, क्योंकि गूगल पे या फिर हमारे इंटरनेट पे बहुत सारी सूचनाएं हैं, उन सभी सूचनाओं से हमें जो वांछित सूचना चाहिए, जैसे अगर हम पूछें मेरे दोस्तों कि जैसे मैं कोई चीज़ डाल देता हूं, जैसे कि अगर मैं आप मान लेते हैं कि गूगल पे मैं डालता हूं कि जो है कि तुलसीदास का जन्म कब हुआ था, तो ये आपका वांछित सूचना हुआ ना। उन सूचनाओं में से आपको किसकी जानकारी चाहिए थी कि तुलसीदास की जन्म का, और तुलसीदास के पिता का क्या नाम था, आत्माराम दुबे, उनकी माँ का क्या नाम था, हुलसी था। तो वांछित सूचना जो आपको क्या थी, जो सूचना चाहिए ये क्या करता है, सर्च इंजन की ही सहायता से हम लोग क्या करते हैं उसको प्राप्त करते हैं। तो हम इसकी परिभाषा ये लिख सकते हैं कि बोल सकते हैं कि सर्च इंजन एक ऐसा कंप्यूटर प्रोग्राम है। क्या लिखेंगे दोस्तों कि सर्च इंजन एक ऐसा कंप्यूटर प्रोग्राम है जो किसी भंडारित सूचना से, मतलब कि भाई इंटरनेट पे भाई बहुत सारी सूचनाएं हैं, कोई सूचना जो आपकी सूचना है तो उन सभी सूचनाओं से जो सूचना आपको चाहिए, मतलब वांछित सूचना जो चाहिए उस वांछित सूचना को देता है, उसे ही हम लोग करते हैं दोस्तों सर्च इंजन कहते हैं। जैसे हम सर्च करते हैं कि जैसे गूगल का फुल फॉर्म बताइए, या फिर डीएनए का फुल फॉर्म क्या है, या फिर टीईटी का फुल फॉर्म क्या है, तो ये आपकी वांछित सूचना हुई ना। उन सूचनाओं में से भाई बहुत सारी सूचनाएं हैं इंटरनेट में, तो गूगल पे बहुत सारी सूचनाएं हैं, लेकिन टेट का full form teacher eligibility test जो देता है ये आपका वांछित सूचना हो गया। तो हम डाल देंगे क्या होगा, सर्च इंजन क्या है दोस्तों कि सर्च इंजन एक ऐसा कंप्यूटर प्रोग्राम है जो किसी भंडारित सूचना से हमें वांछित सूचना क्या होता है हमें देना देता है, उसे हम लोग बोलते हैं सर्च इंजन करते हैं। सर्च इंजन में जैसे आपका डाल दीजिएगा गूगल, एग्जाम्पल में गूगल, बिंग, याहू, ये अब क्या है दोस्तों सर्च इंजन होते हैं। अब आपका जो है लघु उत्तरीय प्रश्न में जो है दोस्तों क्या है आपका देख लीजिए कि दूरदर्शन द्वारा शिक्षा विकास के लिए प्रदान किए जाने वाले सेवाओं को बताइए, तो आप लिख ही सकते हैं। अब कार्यालय स्वपालन से आप क्या समझते हैं। चौथा क्वेश्चन है प्रसार भारती द्वारा दी जाने वाली शैक्षिक सेवाएं कौन कौन सी है, उसको लिख सकते हैं देखिए। और मेरिट नेशनल डॉट कॉम से आप क्या समझते हैं, व्यावसायिक अथवा रोजगार सूचना के स्रोतों का संक्षेप में वर्णन कीजिए। ई ट्यूशन किसको संक्षेप में बताइए। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग को समझाइए, तो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग को आपको क्या समझ, समझाने मतलब कि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के द्वारा हम लोग क्या करते हैं, आ, लिख सकते हैं दोस्तों कि जैसे हम सामने आकर के क्या होते हैं, मतलब दिखता भी है और वॉइस दोनों साथ हम प्रस्तुत होते हैं, तो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग है। तो बोल सकते हैं कि चित्रों के और वॉइस दोनों के माध्यम से हम एक दूसरे को क्या करते हैं, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के द्वारा मतलब बहुत सारे चीज़ों को एक साथ जोड़ने का काम भी किया जा सकता है। तमाम प्रकार की चीज़ें आप लिख सकते हैं। तो दोस्तों यह जो आपका एनालिसिस था, आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपके कितने मार्क्स हैं। और हाँ, भूलिएगा नहीं क्योंकि आपका फोर्थ सेमेस्टर का एग्जाम भी बहुत जल्द होने वाला है। तो मेरे चैनल पर आप लोगों को मैं जानकारी दे देना चाहता हूं कि आपका मैथ थर्ड फोर्थ सेमेस्टर पूरा कंप्लीट हो गया है, और जैसे ही आपका मैथ हिंदी कंप्लीट हो चुकी है, ऐसे ही पूरी जितनी भी आपकी सिलेबस है वो आपका लगभग लगभग खत्म ही हो गया है दोस्तों, जितने भी हैं आपका। तो नए होंगे तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा, मेरा मोटिवेशन बढ़ाने के लिए। आपके कितने मार्क्स आ रहे हैं दोस्तों और ज़रूर आप कमेंट करके बताइएगा। और जो भी आपकी जानकारी रहेगी यही है आपका। और जो Paper है दोस्तों आपके, जो से मैथ के Paper, आपके जितने भी Paper हैं उन सभी को अगर आप नहीं देखा है तो आपको यहाँ से डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से देख सकते हैं। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।